नंबर एक रैंक रिया जैन ने प्राप्त की थी छियानवे दशमलव छह सात प्रतिशत अंकों के साथ। इसके बाद अभिमन्यु कुमार थे पचानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत अंकों के साथ। इसके बाद योगेश प्रताप थे पचानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत। गौर दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि UP Board Result 2022 class tenth and twelfth जल्द ही घोषित होने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले आप अपना रिजल्ट देखने के लिए गूगल पर सर्च कर सकते हैं PKR रिजल्ट्स। और जैसे ही दोस्तों आप इस वेबसाइट को सर्च करेंगे, ये बहुत ही फास्ट एंड फ्यूरियस वेबसाइट है जो आपको सबसे पहले आपका आपका रिजल्ट दिखाएगी। यहाँ पर आपको ये वेबसाइट दिख रही है, फर्स्ट वेबसाइट यहाँ पर ये रैंक कर रही है जो कि हमारी PKR रिजल्ट वेबसाइट। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर यूपी बोर्ड से रिलेटेड हर हर एक अपडेट को आपके साथ लगातार शेयर किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लिंक के द्वारा UP board class tenth and twelfth का रिजल्ट भी देख पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दोस्तों लगातार अपडेट्स आ रही हैं यूपी बोर्ड एग्जाम डेट जो है रिजल्ट की दोस्तों, उससे रिलेटेड दोस्तों यूपी बोर्ड परीक्षाओं का रिजल्ट कब होगा, यहाँ पर आप जाकर विजिट करके ऑफिशियली देख सकते हैं कि ऑफिशियल डेट पता कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों अपडेट आती है PKR Result पे, इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों यहाँ से आप रिजल्ट भी देख पाएंगे। सबसे पहले जो वेबसाइट क्रैश हो जाती है, हैंग हो जाती है कुछ समय के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग एक साथ रिजल्ट देखते हैं, तो वो चीज़ आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। तो आप यहाँ से अपना रिजल्ट भी देख सकते हैं। और भी सारी यहाँ पर न्यूज़ मिलती रहती है बिहार बोर्ड, सभी बोर्ड से रिलेटेड। यहाँ पर दोस्तों आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे सबसे पहले। सो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से जाकर इसको टाइम टू टाइम विजिट करते रहें, जिसके चलते आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। दोस्तों जानते हैं यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 का रिजल्ट जारी होने वाला है। दोस्तों पिछली बार परीक्षा नहीं हुई थी, लेकिन 2020 में जो लोग टॉप किए थे, कौन आए थे टॉपर्स, टॉप 10 क्लास टेंथ के जो टॉप 10 स्टूडेंट्स थे उनकी बात करेंगे कि उन्होंने कितने परसेंटेज प्राप्त किए थे, और क्लास ट्वेल्थ की भी बात करेंगे। तो यहाँ पर आप लगातार आप यहाँ पे देख पाएंगे पूरी लिस्ट को कि क्लास टेंथ में कौन कौन टॉप किया। तो नंबर एक रैंक रिया जैन ने प्राप्त की थी छियानवे दशमलव छह सात प्रतिशत अंकों के साथ। इसके बाद अभिमन्यु कुमार थे पचानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत अंकों के साथ। इसके बाद योगेश प्रताप थे पचानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत। गौरव की भी रैंक चार मिली थी, गौरव को चार रैंक मिली थी चौरानवे दशमलव आठ तीन। इसके बाद इसके बाद शोभित कुमार भी उसी परसेंटेज को प्राप्त किए हैं। इसके बाद शिवानी वर्मा और उसके बाद नीतीश कुमार भी दोस्तों चौरानवे दशमलव छह सात अंक प्राप्त करके पांचवा स्थान प्राप्त किया था। दोस्तों इसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे कि कौन स्टूडेंट्स आगे हैं जिन्होंने मार्क्स प्राप्त किए थे, टॉप टेन में जगह बनाई थी। अंशिका बघेल, आप परसेंटेज देख सकते हैं, हिमांशी विश्वकर्मा, ऋषभ सिंह, उज्जवल तोमर, निशांत पटेल, दीक्षा पांडे, अर्पित यादव, इन सभी लोगों ने बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त करके दोस्तों प्रदेश में टॉप टेन रैंक हासिल की थी। अर्पित वर्मा, काजल, आस्था श्रीवास्तव, यहां पर आप देख सकते हैं सभी के परसेंटेज। दीपिका, नमन, अंकित अग्निहोत्री, आकाश रावत, सृष्टि, भावनी द्विवेदी, शोभित वर्मा, रोशनी चौरसिया, इन सभी ने दोस्तों टॉप टेन में अपनी जगह बनाई थी। इसके बाद अंकुश दुबे, आकाश कुशवाहा, अलीशा अंसारी चौरानवे प्रतिशत, ये सब चौरानवे प्रतिशत वाले, गार्गी यादव, अरशद इकबाल, वैशाली शर्मा, अर्शिमा शेख, अलका सिंह, इन सभी ने टॉप टेन में जगह बनाई थी। दोस्तों अब बात करते हैं क्लास ट्वेल्थ की, तो क्लास ट्वेल्थ में यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला जो स्थान हासिल किया था वो अनुराग मलिक का था। इनके परसेंटेज आते चार सौ पचासी मार्क्स मिले थे इनको पाँच सौ में, सत्तानवे प्रतिशत इन्होंने हासिल किए थे। इसके बाद जो लोग थे दोस्तों वो थे प्रांजल सिंह, इसके बाद उत्कर्ष शुक्ला, इनको चौरानवे दशमलव आठ शून्य प्रतिशत अंक मिल रहे। इसके बाद वैभव द्विवेदी, यहाँ पर आप अंक और प्रतिशत देख सकते हैं। इन सभी ने दोस्तों टॉप टेन में अपना स्थान हासिल किया था। तो देखते हैं इस बार कितने लोग टॉप टेन में आएंगे यूपी यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 में, क्योंकि इस बार तो टॉपर्स की लिस्ट जारी होगी और प्रदेश सरकार उनको सम्मानित भी करेगी वर्ष 2020 की तरह। पिछली बार ये नहीं हो पाया था क्योंकि प्रदेश में कोविड कॉल काल चल रहा था, जिसके चलते परीक्षा रद्द कर दी गई थी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा, आप में से कोई ना कोई तो जरूर टॉप करेगा अच्छे से, टॉप टेन में भी हो सकता है कुछ लोग जगह बनाए। So thanks for watching and good luck for your results. अपने परसेंटेज आपके कितने आ सकते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। Thank you and bye bye.